प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, एस्ट्रो तक, नो your fate.
Friends नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं एस्ट्रो तक की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल की भविष्यवाणी आपका राशिफल। इस राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल की, साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल उपाय, राशि अनुसार ही आपका शुभ अंक और शुभ रंग भी, पंचांग बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा विशेष उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को चुटकियों में दूर कर देगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करते हैं पंचांग के साथ में। तो दिन है सोमवार का, तारीख है 12 दिसंबर 2022, पौष कृष्ण चतुर्थी पर चंद्रमा कर्क राशि और पुष्य नक्षत्र में रहेंगे। दिन का शुभ अंक रहेगा 3, शुभ रंग रहेगा पीला, शुभ दिशा रहेगी ईशान यानी कि नॉर्थ ईस्ट। राहु काल रहेगा सुबह 7:30 से 9 बजे तक का। सर्वार्थ सिद्धि योग रहेगा सुबह सात बजकर चार मिनट से लेके रात को ग्यारह बजकर छत्तीस मिनट तक। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा शाम को चार बजकर चौबीस मिनट से लेकर शाम को छह बजकर बारह मिनट तक। विशेष क्या है, देवी भुवनेश्वरी की पूजा का विशेष दिन है और हमारा विशेष उपाय भी देवी भुवनेश्वरी से ही जुड़ा हुआ बताएंगे आपको ऐश्वर्य की प्राप्ति कैसे होगी आपके जीवन में, उसके लिए राशिफल को आखिर तक देखिएगा। शुरुआत करते हैं राशिफल की पहली राशि मेष यानी एरीज के साथ में। मेष राशि वालों, सेहत कमजोर रहेगी, कारोबार में वृद्धि के योग हैं, दफ्तर के काम सफलता से पूरे होंगे, निवेश में सफलता मिलेगी, पारिवारिक जीवन में उतार चढ़ाव रहेगा। उपाय ये करें कि चावल के दाने कर्पूर से जला दें, शुभ अंक 3 रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। कारोबार में लाभ होगा, दफ्तर का माहौल अच्छा रहेगा, माता की सेहत में सुधार आएगा, संतान पक्ष से अच्छी खबर मिलेगी, जीवन साथी का सहयोग मिलेगा। उपाय ये करें कि पूजा घर में सफेद फूल चढ़ाएं, शुभ अंक 9 रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनाई की बात करेंगे। बहुत खुश रहेंगे, ऊर्जा से भरे रहेंगे, रोजी रोजगार में वृद्धि होगी, कारोबारी यात्रा के योग हैं, आर्थिक लाभ के योग हैं, नौकरी पेशा लोगों को तरक्की मिलेगी। उपाय ये करें कि चावल के दाने पानी में बहा दें, शुभ अंक 8 रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। सेहत पर ध्यान दें, वाहन सावधानी से चलाएं, खान पान पर ध्यान दें, रिश्तेदारों से विवाद के योग हैं, दाम्पत्य क्लेश के योग हैं, प्रेम संबंधों में कटुता आएगी। उपाय ये करें कि घर के वायव्य कोण में पानी का कलश रखें, शुभ अंक 5 रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। विदेशी स्रोतों से अचानक लाभ होगा, आर्थिक फैसले लेना लाभकारी रहेगा, भाई बहन से विवाद के योग हैं, दाम्पत्य में प्रेम बढ़ेगा, प्रेम संबंध रसिक रहेंगे। उपाय ये करें कि किसी गरीबी महिला को, किसी गरीब महिला को चीनी दान करें, शुभ अंक 4 रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। छठी राशि कन्या यानी वर्गों की बात करेंगे। दैनिक आमदनी में वृद्धि होगी, कार्यों में गतिशीलता बनी रहेगी, परिवार के साथ में घूमने फिरने जाएंगे, धार्मिक कार्यों में रुचि बढ़ेगी, धर्म कर्म में धन खर्च होगा। उपाय ये करें कि घर की उत्तर दिशा में आभूषण रखें, शुभ अंक 8 रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला।
इस एड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है, पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन ढूंढना आसान। प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, एस्ट्रो तक, नो your fate.
सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की बात करेंगे। नौकरीशुदा को लाभ होगा, कारोबार में तेजी आएगी, परिवार में मांगलिक कार्य संपन्न होंगे, माता की सेहत नरम रहेगी, प्रेम जीवन में प्रेम जीवन जो है वो रोमांच से भरपूर रहेगा। उपाय ये करें कि तुलसी पर चंदन लगाकर पूजा घर में चढ़ाएं। शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। कड़ी मेहनत से सफलता मिलेगी, शुभ कार्यों में हिस्सा लेंगे, सामाजिक सम्मान बढ़ेगा, कारोबारी यात्रा की योजना बनेगी, जीवन साथी के साथ में मधुर पल बनाए बिताएंगे। उपाय ये करें कि सफेद चंदन का इस्तेमाल करें। शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की बात करेंगे। कमाई में वृद्धि होगी, भाई बहन की सेहत नरम रहेगी, प्रॉपर्टी में निवेश से लाभ मिलेगा, परिवार परिवार से आर्थिक मदद मिलेगी, जीवन साथी सहयोग देगा, प्रेमी से मधुरता बढ़ेगी। उपाय ये करें कि ओम चंद्राय नमः इस मंत्र का जाप करें। शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉन की बात करेंगे। सेहत ठीक रहेगी, दफ्तर में कामकाज का बोझ बढ़ेगा, सहकर्मी सहयोग देंगे, वाहन सुख बढ़ेगा, छात्र कड़ी मेहनत करेंगे, दाम्पत्य जीवन में तालमेल बना रहेगा। उपाय ये करें कि घर की उत्तर पश्चिम दिशा में अगरबत्ती जलाएं। शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। सेहत नरम रहेगी, मन में उदासी रहेगी, शत्रुओं से सतर्क रहें, दफ्तर में नई जिम्मेदारी मिलेगी, धन आगमन होगा, प्रेम संबंध ठीक रहेंगे, परिवार में तनाव रहेगा। उपाय ये करें कि धार्मिक चित्र पर चंदन चढ़ाएं। शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसिस की बात करेंगे। सेहत में सुधार आएगा, कार्यस्थल पर प्रशंसा मिलेगी, रोजगार के दायरे में वृद्धि होगी, प्रॉपर्टी में लाभ मिलेगा, छात्रों के स्वयं अध्ययन के लिए अच्छा समय है। उपाय ये करें कि गरीब बच्चों में दूध का दान करें। शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। तो दोस्तों अब समय है आज के विशेष उपाय का, वो विशेष उपाय जो आपका ऐश्वर्य की प्राप्ति कराएगा। देखिए खास दिन है, चतुर्थी है और ऐसे में विशेष रूप से सर्वार्थ सिद्धि योग बन रहा है। ऐसे में माता भुवनेश्वरी के पूजन का विधान है, तो आप क्या करें, देवी भुवनेश्वरी का पूजन करें और देवी भुवनेश्वरी पर रात रानी का इत्र चढ़ाकर उसे रोज इस्तेमाल करें और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप करें, अयम ह्रीम श्रीम श्रीम भुवनेश्वरी मंत्रिणी स्वाहा। इसमें नमा नहीं लगेगा, मंत्रिणी स्वाहा, इस मंत्र का जाप करें। आश्वस्त करता हूं जीवन में ऐश्वर्य की निश्चित प्राप्ति होगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी। इजाजत दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।
एस्ट्रो तक ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए एस्ट्रो तक ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट Astrologer से।